तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूं एक ऐसा एंड्रॉइड प्लेयर जिसे बनाया जाता है मॉस्को रसिया में और जिसे असेंबल किया जाता है चाइना में, और ये जब दोनों चीजें हो जाती हैं तो वो आ जाता है हमारे पास इंडिया में, और ब्रांड का नाम है ऑरा। इसके और भी बहुत सारे मॉडल आते हैं, लेकिन आज जो मॉडल मेरे पास है हम उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर ऑरा ब्रांड का एक बेहतरीन AndroidCarStereo आज मैं आपको दिखाने वाला हूं, और इसे मैंने पर्सनली कम से कम सात से आठ कार में इंस्टॉल किया है। इसके जो 360 बर्ड व्यू कैमरे वाले मॉडल भी आते हैं वो भी मैंने इंस्टॉल किया है, एंड ये जो वाला बेसिक मॉडल है ये भी मैंने कई कार में इंस्टॉल किया है। तो बगैर किसी देरी के आइए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और हम पता लगाते हैं कि इसके अंदर क्या है और कैसा रहेगा ये आपकी कार के लिए। तो थोड़ी इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में मैं आपको बता देता हूं। देखिए ये जो स्टीरियो है ये 9 इंच का है, स्क्रीन रेजोल्यूशन जो है वो है twelve eighty by seven twenty P, Android version 11 इसमें रन हो रहा है, टू जीबी की रैम है एंड सिक्सटी फोर जीबी का रोम है। स्पीकर आउटपुट की अगर हम बात करें तो फोर इंटू फिफ्टी what का स्पीकर आउटपुट आपको इस स्टीरियो के अंदर देखने मिलेगा, जो कि एक अच्छा आउटपुट होता है। प्रोसेसर इसका काफी ज्यादा अच्छा है, जो कि आपको स्पीड प्रोवाइड करेगा 2.4 गीगाहर्ट्ज की, एंड 5G hotspot को भी ये स्टीरियो सपोर्ट करेगा। वायरलेस AndroidAuto भी है, वायरलेस एप्पल कारप्ले भी है, 15 बैंड का इक्वलाइजर दिया हुआ है। और अगर इसकी वारंटी की मैं बात करूं तो 1 ईयर की वारंटी आपको इस स्टीरियो के अंदर देखने के लिए मिलेगी। तो यहां पर लिखा हुआ है मैक्सिमम रिटेल प्राइस उन्नीस हजार नौ सौ नब्बे रुपए। तो अगर आपको ये स्टीरियो चाहिए या फिर आपको इसका Final Price चाहिए तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं एंड Final Price देख सकते हैं। तो अब करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं कैसा है ये स्टीरियो। वाओ, ये हम लोगों ने कर लिया ओपन। ये है इसका वारंटी कार्ड, एक साल की वारंटी देखने मिलेगी इसमें। इसको कर देते हैं साइड। ये है क्लीनर, एक क्लॉथ दिया हुआ है छोटा सा जिससे आप क्लीन कर सकते हैं। Then उसके बाद हम निकाल लेते हैं इससे। ओ my God, काफी अच्छी पैकिंग में ये स्टीरियो आया है, फायर बेल। ओके, इसको हम निकाल लेते हैं। एक ये भी है। तो बैक चेचिस कुछ इस तरीके से आएगा, आप लोग देख सकते हैं, विथ कूलिंग फैन। एंड जो फ्रंट का लुक है कुछ इस तरीके से आएगा, आप लोग देख सकते हैं। ब्रांड यहाँ पर लिखा हुआ है ऑरा। और वैसे आप इसके इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हैं, enigmatechtronix। तो स्टीरियो का जो लुक है वो तो काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है। आइए अब इसे लगाते हैं फटाक से डेमो में और पूरी चीजों को चेक करते हैं। तो जो स्टीरियो है अपना उसे हम लोगों ने फाइनली लगा दिया है, ऑरा साउंड इक्विपमेंट लिखा हुआ आ रहा है। एंड ये जो वायरिंग हार्नेस है ना, आपको इस स्टीरियो के साथ में देखने मिलेगा, जिसमें एक जीपीएस एंटीना वायर, बूफर आरसीए जैक, एक यूनिवर्सल लीड, एक्सटर्नल माइक, दो यूएसबी सॉकेट, एक एक्सटर्नल माइक और एक कैन वायर देखने मिलेगा। तो ये जो किट है काफी ज्यादा प्रीमियम है, इसकी ओरिजिनल किट है ये। तो इसे हम कर देते हैं साइड। एंड जो स्टीरियो है वो ऑन हो रहा है, तो थोड़ा पेशेंसली वेट करना पड़ेगा आपको, फर्स्ट टाइम ही ऐसा होगा, होने दीजिए ऑन। वाओ, हमारा जो स्टीरियो है प्रॉपर तरीके से ऑन हो चुका है। इसके वॉल्यूम को मैं थोड़ा कम कर लेता हूँ, इनफैक्ट म्यूट ही हो गया है ये, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। देन यहाँ पर से देख सकते हैं आप लोग कुछ इस तरीके से इसका इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा आपको। एंड इंटरफेस की अगर मैं बात करूं, काफी ज्यादा स्मूथ है, चलाने में भी मजा आ रहा है। एंड मैंने आपको बताया ना, ये मॉस्को रसिया में बनता है और असेंबल चाइना में होता है। तो सबसे पहले डीएसपी इक्वलाइजर में चलते हैं। देन यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एएसपी वाले ऑप्शन में अगर हम लोग जाएंगे, हाई एंड लो का कंट्रोल, देन टेन बैंड का प्रीसेट, फील्ड आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, फेडर एंड बैलेंस का option, rear front driver, then यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इफेक्ट, आप लोग देख सकते हैं लाउडनेस एंड बेस को अगर बढ़ाना है आप बेस को यहाँ से बढ़ा सकते हैं। तो डीएसपी में इतना ही था। बाकी डीएसपी की अगर मैं बात करूं काफी ज्यादा अच्छा है। देन कार लिंक 2.0 का ऑप्शन मिलेगा, wireless Android Auto, wireless Apple CarPlay के लिए। तो यहाँ से हम बाहर आ जाते हैं और अब मैं आपको दिखाता हूं इसकी वीडियो की क्वालिटी। पहले वीडियो की क्वालिटी देखिए आप लोग, वाओ फैंटास्टिक भाई, कहाँ का वीडियो है ये, देख सकते हैं दोस्तों, क्वालिटी देखिए आप लोग, वाओ काफी अच्छी वीडियो क्वालिटी है। एंड फ्रंट का लुक देख सकते हैं आप लोग, एफएम म्यूजिक का सिंबल, देन कार चलेगी तो यहाँ पर स्पीड, यहाँ पर clock, music, video, Bluetooth, file manager. File manager में अगर आप जाएंगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने मिलेगा, मल्टीपल ऑप्शन दे दिए हैं म्यूजिक वगैरह में, वीडियो वगैरह है। देन अब मैं आपको दिखाता हूँ इसके रिवर्स कैमरे की क्वालिटी। देन यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है इसके रिवर्स कैमरे की क्वालिटी। ये जो कैमरा है वो फुल एचडी कैमरा है, H D one zero eight zero twenty five hertz का कैमरा है। तो आप लोग देख सकते हैं क्या क्वालिटी उसकी आ रही है। अब इसे मैं ऑफ कर देता हूँ। देन यहाँ से हम लोगों ने कर दिया ऑफ। अगर मैं ऊपर के रॉ की बात करूँ तो यहाँ से ब्राइटनेस को कम ज्यादा आप कर पाएंगे। देन वाईफाई स्क्रीन ऑफ, अगर आंखों में रोशनी चुभ रही है तो देन एक बार क्लिक किया आपने ऑन हो जाएगा। देन यहाँ से अगर हम इस साइड आए, वैसे कैलकुलेटर भी दिया हुआ है इसमें, calculator, high definition mode, front camera आप लगा सकते हैं, प्लस रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। आइए अब इसकी Android Auto and Apple CarPlay की स्पीड मैं आपको दिखाता हूं। तो एंड्रॉइड ऑटो पहले कनेक्ट कर लेते हैं। तो सिंपली हमको कुछ नहीं करना, हॉटस्पॉट को ऑफ कर देना है, देन हमें ब्लूटूथ को ऑन करना है, वाईफाई को ऑन करना है, दोनों ऑन कर दिया है। अब देखते हैं, वाओ स्पीड देखिए आप लोग, अभी कनेक्टिंग ले रहा है।
आप लोग देख सकते हैं प्रॉपर तरीके से AndroidAuto जो है कनेक्ट हो चुका है। मतलब कितनी देर लगे होंगे, 10 सेकंड, 8 सेकंड, 7 सेकंड, कमेंट करके बताओ कितनी देर लगा। काफी ज्यादा अच्छा स्टीरियो लग रहा है वैसे ये। देन यहाँ से अगर हमको जाना है फोन्स के सारे ऐप, सिर्फ नेविगेशन यूज करना है, बड़े स्क्रीन में फोन को कर देते हैं साइड। अब मैं आपको सुनाता हूँ इसकी साउंड आउटपुट की क्वालिटी, फिर हम देखते हैं कि क्या किस्सा तमाम इसमें है। आइए साउंड आउटपुट की क्वालिटी सुनते हैं। तो मैंने यूएसबी लगा दिया है, देन यहाँ से हम इसे ब्लूटूथ को ऑफ कर देते हैं। यूएसबी लग चुका है, म्यूजिक वाले ऐप में हम गए, देन यहाँ से जो भी म्यूजिक हमें प्ले करना है, यूएसबी का प्ले करना है हमें, तो देन ये सुनिए आप।
Pump up the pump up the pump up the pump up the pump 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 up the baseline. Pump up the pump the.
वाओ, देखा आप लोगों ने, सुना आप लोगों ने किस तरीके की थी साउंड क्वालिटी। वैसे साउंड क्वालिटी जो है फोर इंटू फिफ्टी वॉट का थ्रो कर रहा है। देन यहाँ पर बाकी सारे ऐप्स हैं। अब मैं हॉटस्पॉट कनेक्ट करके आपको इसकी गूगल वगैरह की ओपन होने की स्पीड क्या है वो आपको दिखा देता हूँ एक बार। देन यहाँ से हम लोगों ने हॉटस्पॉट को ऑन कर दिया है, इसे कर देते हैं साइड। यहाँ से जाते हैं हम, देन यहाँ से हम लोगों ने कर लिया ऑन, यहाँ पर से ऑन कर लिया हम लोगों ने। देन यहाँ पर कनेक्ट हो गया है। ऑन होते साथ क्रोम ब्राउजर को ओपन करते हैं। यहाँ से accept and continue, no thanks, और ये यूट्यूब हम लोगों ने ओपन किया। वाओ, स्पीड देख सकते हैं। हर वीडियो में बोलता हूं जहां पर मैं हूं वहां पर इंटरनेट की प्रॉब्लम रहती ही है। तो यहां से आप सिंपली न्यू सॉन्ग सर्च करेंगे, N E W S O N G, ये न्यू सॉन्ग। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके की स्पीड आपको इस स्टीरियो के अंदर देखने मिलेगी। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। वैसे टच वगैरह चलाने में काफी ज्यादा अच्छा है। मैं हर बार आपको बोलता हूँ कि एक अच्छे स्टीरियो को चलाने के बाद पता चल जाता है कि वो कैसा है। टच असिस्टिव यहाँ पर दिया हुआ है, देन बटन वगैरह काम कर रहे हैं तो वो आप यूट्यूब का आइकन, उसके बाद स्टीयरिंग व्हील कंट्रोल का ऑप्शन है। आप यहाँ से क्लिक करके सारे स्टीयरिंग व्हील बटन को पेयर कर लीजिए। स्टीयरिंग व्हील कंट्रोल प्रॉपर तरीके से काम करने लग जाएगा। देन यहाँ पर है फोन लिंक, टीमा ऐप के थ्रू आप जो ओल्ड जनरेशन फोन है या न्यू जनरेशन जो भी है, आजकल तो खैर AndroidAuto का जमाना है तो AndroidAuto ही बहुत सारे लोग कनेक्ट करते हैं। देन नेविगेशन, एफएम रेडियो का इंटरफेस आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आएगा, auto search feature with RDS feature. तो यहाँ से हम इसे कर देते हैं साइड, यहाँ से कर देते हैं क्लियर। वाह, स्टीरियो का थोड़ा चलाने का तरीका थोड़ा दूसरा है, मुझे अभी समझ में आ रहा है। देन यहाँ पर असिस्टेंट है, कैलकुलेटर, ब्लूटूथ का इंटरफेस आप लोग देख सकते हैं। ये यहाँ पर सारे लॉग्स आ जाएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं ब्यूटी म्यूजिक वगैरह प्ले करना है। देन यहाँ से कुछ इस तरीके से पासवर्ड वगैरह आप लोग देख सकते हैं। ब्रांड है aura। तो आइए अब बात कर लेते हैं कि ये स्टीरियो कितने का है और क्या Final Price में ये आपको aftermarket में देखने मिलेगा। आइए देखते हैं। हाँ जी, तो बताइए कैसा लगा मॉस्को रसिया से आने वाला एक बेहतरीन AndroidCarStereo। वैसे कमेंट में बता देना। और अगली जो वीडियो आने वाली है हमारी, वो बहुत सारे नए नए Android stereo हम लेकर आने वाले हैं, नाकामिची वगैरह दिखाने वाले हैं, सारी चीजों की बात करने वाले हैं। बाकी अगर इसके मैं प्राइस की बात करूं तो देखिए प्राइस जो है कहीं पर मेंशन नहीं है, बट डिस्क्रिप्शन में आपको इसका Final Price देखने के लिए मिलेगा। काफी ज्यादा अच्छा ये स्टीरियो है। कुछ लोग बोलते हैं हर स्टीरियो को अच्छा बोलते हो, उसका कारण यह है कि मैं हर स्टीरियो अच्छा लाता ही हूं। नहीं है यकीन, मेरे YouTube वीडियोस को देख लो। आप ऐसा मत सोचिए कि मैं सिर्फ स्टूडियो में बैठकर सारी वीडियोस को बनाता हूं, मैं जब कार में इंस्टॉल करता हूं तब भी आपको सारी वीडियोस को दिखाता हूं। तो बगैर किसी देरी के चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, वीडियो को कर देना लाइक, आगे और भी वीडियोस आए तो आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।